हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम टेन क्वेश्चंस को करने वाले हैं। क्वेश्चंस आपके मिक्स होंगे। आप किसी भी टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं आप कमेंट कर सकते हैं। आपका कोई सजेशन है आप वो भी मुझे कमेंट कर सकते हैं। मैंने पिछले ही कल full length mock test upload किया है, आप वो भी देख सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो भी आप सब्सक्राइब करें। तो इससे पहले कि हम स्टार्ट करें, यहाँ पर मुझे दो क्वेश्चंस हैं उनका अपडेट करना था। तो मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था कि आपको यहाँ पर शुद्ध वर्तनी का या जो सही लिखा है आपको उसे बताना था, तो मैंने पृथक आपसे पूछा था। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है इसका ऑप्शन था पृथक। यहाँ पर देखिए हलंत की गलती थी, तो मैक्सिमम लोगों ने ये पहले ये रेशियो अराउंड एटी परसेंट था, जब मैंने आंसर पिन किया है उसके बाद ये ट्वेंटी नाइन परसेंट पे आया है। तो आ, हम गलत ना सीखें इसलिए मैंने इसमें ये ऐड किया है। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन जो डी है पृथक। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर तो आपको पता ही होगा, most abundant metal in earth आपको पता है। इसका आंसर जो था वो आयरन था। जब बात अर्थ क्रस्ट की होगी आपसे, जब अर्थ क्रस्ट के बारे में पूछेंगे तब जाके आपके आंसर जो होगा वो एल्यूमिनियम होगा। तो आप ये भी याद रख सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं हमारे जो टेन क्वेश्चंस हैं। एन एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड, तो आपसे ये ईडियम पूछी गई है। एन एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड क्या होता है? इसका जो मतलब है the cause of contention. Contention का मतलब होता है आपका विवाद, या आप बोल सकते हैं विवाद की जड़। नेक्स्ट है आपका डाई हार्ड, ये भी आपकी ईडियम है। तो आपने सुना भी होगा, मैं आपका डाई हार्ड फैन हूँ, ये वो सो। तो इसका मतलब होता है अनविलिंग टू चेंज, मतलब वो उसी के डाई हार्ड फैन रहते हैं। तो आप ऐसे भी याद रख सकते हैं, अनविलिंग टू चेंज, जो मतलब बदलना ही नहीं चाहता उसे कहते हैं हम डाई हार्ड। तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। अभोग्य के लिए आपका विलोम शब्द <coughs> सॉरी अभोग्य के लिए आपका विलोम शब्द क्या होगा? ये होगा ऑप्शन सी भोग्य। अर्थ का विलोम शब्द क्या होता है आपको पता होगा, ऑप्शन सी इति। असमानार्थक शब्द बताना आपको इनमें से कौन सा है, तो उसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी कालिंदी। बाकी जितने भी आपके गंगा, मंदाकिनी और त्रिपथगा, ये आपके पर्यायवाची शब्द है गंगा के। गंगा को आप देव नदी के नाम से भी जानते हैं और इसका ही पर्यायवाची शब्द भी होता है जानवी। नेक्स्ट है आपका modern periodic law had given by, जो आपके आधुनिक आवर्त नियम है वो किसने दिए हैं? वो दिए हैं आपने जो मोजले हैं साइंटिस्ट उन्होंने दिए हैं। और जो लेवोइजर है वो आपके फादर ऑफ केमिस्ट्री से भी जाने जाते हैं, उसके नाम से भी जाने जाते हैं, तो आप ये भी याद रख सकते हैं। नेक्स्ट है आपका process use for the removal of hardness of water. आपको पता है जब आपका जो पानी है वो झाग नहीं बना पाता है, अगर आपका जो डिटर्जेंट है तो कहते हैं कि हार्डनेस ऑफ वाटर या पानी की जो कठोरता होती है उसे हम किस प्रोसेस से रिमूव करते हैं? ऑप्शन सी जो है हमारा कैलगन।
नेक्स्ट है आपका, आपने एक वर्ड सुना होगा बुल एंड बिग, या जिसे आप बिग एंड बुल भी कहते हैं, आर एसोसिएटेड विद किसके साथ है आपका? फॉरेन ट्रेड यानी कि विदेशी व्यवहार, बैंकिंग के साथ है, शेयर मार्केट या मैन्युफैक्चरिंग। तो ये आंसर होगा आपका ऑप्शन सी शेयर मार्केट। आपने अभी सॉरी आपने मूवी देखी होगी स्कैम 1992, तो उसमें बहुत बार बिग बुल का जिक्र हुआ है, तो आप ऐसे भी याद रख सकते हैं। Bill of which of the following categories can be initiated only in the Lok Sabha. आपसे ये पूछा जा रहा है कि आप कौन सा बिल है जो सिर्फ लोकसभा में ही आ, मतलब सबसे पहले आपको लाना होगा अगर आप उसे आ, चलाना चाहते हैं या पारित करना चाहते हैं किसी भी हाउस में, तो सबसे पहले आपको लोकसभा में ही लाना होगा। तो वो कौन सा बिल होता है? मनी बिल। मनी बिल को आप सिर्फ लोकसभा यानी कि जो आपका निम्न सदन होता है उसमें ही लाना होता है आपको, वहीं पर ही आपकी सबसे पहले वोटिंग होती है आप, क्योंकि और ये कौन डिसाइड करता है कि जो आपका मनी बिल है, जो आप कोई भी बिल है वो मनी बिल है, जो लोक जो आपका लोकसभा का स्पीकर होता है वही ये डिसाइड करता है कि जो आपका कोई फाइनेंशियल बिल जो है वो मनी बिल है या नहीं है। देखिए बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है। और आपको एक क्वेश्चन और याद रखना है, जो हमारी पार्लियामेंट होती है यानी कि संसद, पार्लियामेंट होती है जिसे हम संसद भी कहते हैं, ये भी पूछा जाता है। उसमें क्या क्या आता है? उसमें आता है एक तो लोकसभा जिसे हम निम्न सदन भी कहते हैं, लोअर हाउस भी कहते हैं, और जो आपकी राज्यसभा जिसे हम अपर हाउस भी कहते हैं और उच्च सदन भी कहते हैं। और इसमें एक और भी होता है प्रेसिडेंट भी इसी में ही आते हैं। जब आपके पास ऑप्शन में लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट हो तो आपको वही करना है, तो आपका वही राइट आंसर होगा कि मैं पार्लियामेंट में कौन कौन आता है। लोकसभा भी आती है, राज्यसभा भी और प्रेसिडेंट भी आते हैं। तो आप ये भी याद रख सकते हैं, पहले भी ये क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट है आपका who was known as frontier Gandhi और सीमांत गांधी के नाम से किसे जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर ऑप्शन है अब्दुल गफ्फार खां। लाला लाजपत राय, इन्हें हम पंजाब केसरी के नाम से भी जानते हैं। सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं, इन्हें आप जानते होंगे, ये हैं आपके आयरन मैन यानी कि लौह पुरुष के नाम से भी जाने जाते हैं। तो ये थे आपके टेन क्वेश्चंस, होपफुली आपको समझ आए हों, पसंद आए हों। आपको कोई भी डाउट है आप पूछ सकते हैं, यू आर ऑलवेज वेलकम. तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, till then have a good time, take care.